नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे properties of Fourier transform. Fourier transform की कुछ प्रॉपर्टीज हैं, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज जो कम्युनिकेशन में यूज होती हैं, उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली property है duality. Duality में duality property आपको बताती है if Fourier transform of X T is represented by the X F, then X T, the Fourier transform of X T is equal to X minus F. तो यहाँ पे क्या है चेंज, आप देखिए कि जब हमने एक्स टी का Fourier Transform किया तो वो हमने रिप्रेजेंट किया कैपिटल एक्स एफ से। अब जो ये Fourier Transform आ गया है, इसमें अगर हम एफ को टी से रिप्लेस कर देते हैं तो एक तरीके से टाइम डोमेन में हो जाएगा। तो ये हमने इस तरीके से लिख लिया एक्स टी। अब इसका मैं Fourier Transform करता हूँ तो ये आना चाहिए एक्स माइनस एफ। जो पहले एक्स था उसमें अगर हम टी को माइनस एफ से रिप्लेस कर देते हैं तो उसके बराबर आना चाहिए। ये बेसिकली duality property कहती है। तो इसे हम एक एग्जाम्पल की मदद से समझ लेते हैं। अगर del T is equal to X T, जो एक्स टी है उसकी जगह हम डेल टी लिख रहे हैं, इसका जब हमने Fourier Transform किया तो हमें मिला वन, जो कि एक्स एफ के बराबर हो गया। इस वन को हमने यहाँ पर रखा। अब इसमें तो कोई टाइम और फ्रीक्वेंसी का ऐसा टर्म नहीं आ रहा है। एक्चुअल में अगर आता टाइम का यहाँ तो हम इसे फ्रीक्वेंसी कोई टर्म आ रहा होता तो टाइम में कन्वर्ट कर देते। तो वन, वन का फिर आपने Fourier Transform किया तो वो आएगा डेल माइनस एफ। एक्चुअल में यहाँ डेल टी था तो टी की जगह क्या कर दिया, माइनस एफ। तो आप इसे वन को प्लॉट करके भी समझ सकते हैं कि वन को अगर आप प्लॉट करते, वन क्या होगा बेसिकली, अगर मैं इसे प्लॉट करता हूँ तो वन क्या होना चाहिए, ये डेफिनेटली ये वैल्यू इस तरीके से होगी वन। आप कह सकते हैं एक ये डीसी सिग्नल है विद जीरो फ्रीक्वेंसी। तो जब आप इसका Fourier Transform करते हैं तो वो आएगा, अब यहाँ पर ये डेल एफ के बराबर हो जाएगा। ये डेल माइनस एफ है तो जीरो के अबाउट ये सिमेट्रिक होता है, तो del minus F is equal to किसके बराबर होता है, डेल एफ के। ठीक है, तो I think इससे duality property आपको थोड़ी क्लियर हुई होगी। दूसरी property है, दूसरी property है frequency shifting property. तो frequency shifting property क्या कहती है, देखिए, if X F is the Fourier transform of X T, X T का अगर Fourier Transform ले रहे हैं वो एक्स एफ आता है, तब अगर हम एक्स टी को मल्टीप्लाई करते हैं किसी एक्सपोनेंशियल से, e to the power J two pi F naught T से मैंने इसे मल्टीप्लाई किया तो क्या होगा, जो फ्रीक्वेंसी डोमेन में इसका स्पेक्ट्रम है बेसिकली वो एफ नॉट से शिफ्ट हो जाएगा, माइनस एफ नॉट हो गया, राइट में शिफ्ट कर जाएगा। अगर हम एक्स टी को मल्टीप्लाई करते हैं e to the minus j two pi f naught t से, तो ये लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा, x f plus f naught. तो यहाँ पे जो साइन है बेसिकली ये इससे डिसाइड हो रहा है, यहाँ माइनस है तो प्लस है, अपोजिट होता है, ये याद रखना है आपको, यहाँ प्लस था तो यहाँ माइनस है, ठीक है। तो हम इसे एक एग्जाम्पल की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। If x t is equal to one, हमने एक्स टी को वन मान लिया, तो वन का Fourier Transform आप करेंगे तो अभी आपने duality property देखा था, क्या आता है, डेल एफ आ रहा है, डेल एफ आएगा। अब इस वन में अगर मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ e to the power j two pi f naught t का, तो मैं कह सकता हूँ one into e to the power j two pi f naught t, तो इसका Fourier Transform क्या आ जाएगा, इसका Fourier Transform आएगा del f minus f naught. Clear है। और इसे हम प्लॉट कर सकते हैं किस तरीके से, अगर मैं इसे प्लॉट करना चाहूँगा तो इसे मैं इस तरीके से प्लॉट कर सकता हूँ कि del f minus f naught है तो जीरो पर था एफ माइनस एफ नॉट, तो आप इसे इधर प्लॉट करेंगे एफ नॉट पर, वैल्यू वन कह दी हमने, ये del f minus f naught हो गया। उसके बाद अगर मैं मल्टीप्लाई करता इसमें e to the power minus j two pi f naught t से, तो इसका Fourier Transform क्या आता, del f plus f naught, और इससे अगर मैं प्लॉट करूंगा तो यहाँ पर जीरो और इस साइड में आएगा माइनस एफ नॉट पर इसे प्लॉट करेंगे, इसकी वैल्यू वन होगी, ये हो गया del f plus f naught. Clear है। तो आप जानते हैं कि अगर हम cos two pi f naught t का Fourier Transform लेना चाहेंगे तो क्या आएगा, आपको समझना है, क्योंकि इसे अगर मैं एक्सपोनेंशियल की फॉर्म में लिखूं तो cos two pi f naught t is equal to क्या होता है, e to the power j two pi f naught t plus e to the power minus j two pi f naught t divide by two, ये होता है ना cos two pi f naught t, ये पता है आपको। तो इसका मेरे को पता है कि ये होता है Fourier Transform, इस टर्म का भी मेरे को मालूम है Fourier Transform ये होता है, तो मैं cos two pi f naught t का Fourier Transform निकाल सकता हूँ। तो cos two pi f naught t का Fourier Transform लिखेंगे तो वो आएगा del F minus F naught plus del F plus F naught divide by two. Clear है? अगर मैं कॉस में किसी चीज़ से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, यहाँ पे मैंने सपोज ए से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या होगा इसका इफेक्ट, इधर भी इसमें पूरे में ए से मल्टीप्लाई हो जाएगा। इस तरीके से हम आसानी से निकाल सकते हैं इसे। क्लियर है? और इसका जो कंप्लीट स्पेक्ट्रम है इसे आप बनाना चाहेंगे तो क्या आएगा, अगर इसका मैं कंप्लीट स्पेक्ट्रम बनाना चाह रहा हूँ तो वो स्पेक्ट्रम कुछ इस तरीके से हो जाएगा। ये जीरो हो गया, एफ नॉट पर प्लॉट कर देंगे हम। अब वन, वन जब था तो यहाँ कोई एम्पलीट्यूड नहीं था, सिंपल हम बात कर रहे थे, इस केस में कहता था वन, लेकिन इस केस में मैंने ए रखा है। एम्पलीट्यूड यहाँ पर अगर देखें आप, बेसिकली आपको इसे प्लॉट करना है, इसे प्लॉट करना है, तो यहाँ पर एम्पलीट्यूड जो है वो ए बाई टू है, तो ये हो जाएगा A by two, A by two हो जाएगा। उसके बाद इधर आपको माइनस एफ नॉट पर प्लॉट करना है, तो माइनस एफ नॉट के लिए टर्म होगा, तो यहाँ पर भी ए बाई टू, तो ये इसका एम्पलीट्यूड हो जाएगा। अगर ए हम नहीं लगाते, सिर्फ यहाँ पर वन बाई टू आता, यहाँ पर भी वन बाई टू आता, बिकॉज ये एम्पलीट्यूड होता है इस केस में। तो I think frequency shifting property clear है, आप इससे समझ पा रहे हैं कि cos two pi F naught T का हमने किस तरीके से स्पेक्ट्रम बनाया, इसका आगे हम यूज करेंगे बेसिकली, इस वजह से हमने ये आपको बताया। Then third property is modulation property. तो Modulation property में अगर एक्स टी का Fourier Transform एक्स एफ होता है, देन एक्स टी में अगर हम cos two pi F naught T से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका Fourier Transform आएगा X F minus F naught plus X F plus F naught by two. तो जो लास्ट property हमने देखी थी उसमें और इसमें आप अगर डिफरेंस देखें, इस जगह पर cos two pi F naught T था, साथ में हमने कोई फंक्शन मल्टीप्लाई नहीं किया है, तो उस केस में आपको डेल की फॉर्म में आ रहा था। लेकिन जब आप कॉस के साथ आपने एक्स टी का मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या हो गया, या डेल की जगह वो रिप्लेस हो गया किससे, एक्स से। जो आपने यहाँ पे सिग्नल लिया है उस सिग्नल से बेसिकली वो रिप्लेस हो गया। तो ये हो गया X F minus F naught plus X F plus F naught by two. अगर ए आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे भी ए का मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये property है Modulation property बेसिकली। तो Modulation करने के लिए इसी property का हम इस्तेमाल करते हैं, जो कि आगे आपको यूज करनी है जब हम Modulation पढ़ेंगे। Modulation, amplitude modulation, D S B S C, S S B, कई सारी Modulation टेक्निक्स हैं, उन्हें जब हम पढ़ेंगे तो वहाँ पर स्पेक्ट्रम देखेंगे तो आपको और क्लियरली समझ में आएगा। आई थिंक ये आपको समझ में आया होगा। Thank you.